Welcome to Dreamland. हम अपने सभी दोस्तों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल ड्रीमलैंड पर स्वागत करते हैं। हमारा आज का टॉपिक है sapne mein Shauchalay या Toilet का देखना। अगर किसी व्यक्ति ने सपने में Toilet देखी है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पे कोई ऐसा बिजनेस, कोई ऐसा कारोबार, कोई ऐसी जॉब करेगा जिसमें थोड़े काम पर बहुत ज़्यादा अर्निंग होगी। सपने में Toilet के अंदर जाकर झाड़ू पोंछा करना, इसका मतलब आने वाले समय पे आपका पैसा बर्बाद हो जाना या फिनेंशियली वीकनेस होती है। सपने में अगर किसी व्यक्ति ने देखा कि वो Toilet में गया है और निकलना भूल गया है या उससे निकलना उसके लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा, तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाली लाइफ के अंदर कोई ऐसा काम धंधा करेगा जिसकी वजह से बदनाम होगा या फिर जेल जाना पड़ेगा। सपने में अगर किसी व्यक्ति ने देखा कि उसने Toilet के अंदर दूध डाल दिया है या उसने पेशाब कर दिया है या उसमें उसने हनी यानी शहद डाला है, तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला गे सेक्स करेगा या किसी की बैक साइड पे सेक्स करेगा। अगर कोई व्यक्ति सपने के अंदर देखे कि वो Toilet के अंदर गया है तो इसका एक मतलब ये भी होता है अगर आपकी शादी नहीं हुई तो आपकी बहुत जल्दी शादी हो जाएगी और अगर आप मैरिड हैं, बच्चे नहीं हैं तो बच्चे होंगे। सपने में Toilet के अंदर जाकर पाखाना करने का मतलब अपनी लाइफ को बड़े सुंदर स्टाइल में बिताना होता है। मैं आशा करता हूं कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने। अनुमति चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ।